सभी किसान भाई को मेरा नमस्कार। आज हम बात करेंगे गेहूँ की फसल को तना छेदक रोग से कैसे बचाया जाए। रबी फसलों में गेहूँ की खेती प्रमुख रूप से की जाती है। उत्तरी भारत के करीब करीब सभी राज्यों में गेहूँ की खेती की जाती है। इसमें राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार में सबसे ज़्यादा गेहूँ की खेती की जाती है। जिन किसान भाइयों ने गेहूँ की फसल लगाई है, उन किसान भाइयों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि तना छेदक रोग क्या है, क्योंकि इसका प्रभाव फसल की पैदावार और क्वालिटी दोनों पर पड़ता है, ताकि समय रहते इसकी रोकथाम कर संभावित हानि से बचा जा सके। किसान भाई, अगर आप Vijesh Agriculture पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने इस चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले हम बात करेंगे क्या है गेहूं का तना छेदक रोग और इसके लक्षण क्या हैं। तो ये मुख्य रूप से गुलाबी सफ़ेद वहाँ पीले रंग का एक कीट होता है जो पौधे की बालियां निकलने के बाद आक्रमण करता है। इससे बालियां पूरी तरह सूख जाती है, इन बालियों में दाना नहीं बन पाता है और ऐसे पौधों की बालियां खेत में सिर्फ सीधी खड़ी दिखाई देती है। इस रोग की रोकथाम शुरुआत में ही कर लेनी चाहिए, अन्यथा फसल को काफ़ी नुकसान होता है। कई बार तो पूरी फसल ही नष्ट हो जाती है। इसके बाद हम बात करेंगे इस रोग की रोकथाम कैसे की जाए। तो यदि हमारे खेत में प्रकोप कम है तो क्षतिग्रस्त पौधों को लार्वा सहित जड़ से हटा दें और उससे नष्ट कर दें। अगर रोग का अधिक प्रकोप है तो Monocrotophos 36 परसेंट एस एल फार्मूलेशन में आता है, इसका डोज 400 सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से करना है और साथ में Quinalphos 25 यानी 25 परसेंट ई सी फार्मूलेशन में आता है, इसका डोज भी 400 सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से करना है। ये दोनों टेक्निकल, पहला तो है Monocrotophos 36 परसेंट एस एल जो कि स्वाल कंपनी के मोनोस्टार प्रोडक्ट में देखने को मिलेगा, और दूसरा टेक्निकल है Quinalphos 25 परसेंट ई सी फार्मूलेशन में, ये आपको सिजेंटा कंपनी के एकलक्स प्रोडक्ट में देखने को मिलेगा। ये दोनों टेक्निकल जो हमने आपको बताया है, ये दोनों टेक्निकल मिक्स करके हमें हमारे गेहूं की फसल पर छिड़काव करना है। इसके डोज के बारे में, यानी इन दोनों के डोज के बारे में अगर हम बात करें तो 400 सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से हमें इसका छिड़काव करना है। पंप से अगर हम छिड़काव कर रहे हैं तो 40 एम एल प्रति पंप के हिसाब से भी हम इसका छिड़काव कर सकते हैं। छिड़काव के सही समय की अगर हम बात करें तो गेहूं में जब बाला निकलना चालू हो जाए उस अवस्था में हमें इन टेक्निकल का छिड़काव करना है, जिससे हम हमारी फसल को बचा सकें। किसान भाई, अगर आपको गेहूं की फसल में तना छेदक रोगों को कंट्रोल करने के बारे में अगर जानकारी सही लगी हो तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर।